Hello friends, welcome back to my channel Unique Gardening. और friends देखिए, बारिश थोड़ी सी रुक गई है, आज थोड़ी थोड़ी सी धूप भी निकली है। तो मैं अपनी guldawde की जितनी भी सारी कटिंग्स थी उन्हें चेक करने आई हूँ। तो इसमें से friends कुछ guldawde की जो कटिंग्स हैं वो थोड़ी सी पीली हो गई हैं, थोड़ी सी यहाँ पर मुरझा भी गई हैं और देखिए थोड़ी सी जो कटिंग्स थी उनमें फंगस भी लग गई है। तो जिन कटिंग्स को प्रॉब्लम हुई है उन्हें मैं एक तरफ रखकर आपको दूसरी कटिंग्स के बारे में कुछ टिप्स दे रही हूँ friends. तो देखिए मेरी guldawde की जो कटिंग्स है वो काफ़ी अच्छी ग्रोथ कर रही है और इस बार जो बारिश हुई है अभी इस वक्त तो उससे काफ़ी अच्छी ग्रोथ भी इसकी होगी। और friends इसमें जो इसकी ग्रोथ की जो स्पीड है वो भी काफ़ी अच्छे से बढ़ जाएगी। तो friends इसके लिए सबसे पहले तो आपको इसमें पानी नहीं डालना है, जब तक इसकी मिट्टी सूख नहीं जाए इसमें पानी की बहुत कम क्वांटिटी आपको देनी है friends. और इसके अलावा friends इसमें जो नीचे की तरफ से आपको ये पत्तियां जो निकलते हुए दिख रही हैं उन्हें टाइम टू टाइम आपको हटाना है, क्योंकि friends इसके जो पत्तियां हैं उसके ही ज़रिए इसमें फंगस लगती है। तो मैं सबसे पहले यही काम करूंगी friends कि इसकी जो जितनी भी पत्तियां हैं नीचे की मैं सारी हटा दूंगी और उसके अलावा इसमें जो दूसरी जो घास वगैरह लगी हुई हैं वो हटाऊंगी। और उसके बाद में फिर friends मैं देखूंगी कि किस किस कटिंग्स है उनमें मुझे पिंचिंग करनी है। तो friends मैं सबसे पहले इसकी पत्तियां हटाती हूँ। तो देखिए friends मैंने इस एक कटिंग की इतनी सारी पत्तियां निकाली है। और friends इस पत्तियों को निकालने का एक कारण और भी है कि जब इसमें धूप आएगी तो इसकी जो रूट्स है और इसकी जो मिट्टी है नीचे तक धूप जाएगी। इसे अभी इस वक्त धूप की काफ़ी ज़रूरत है क्योंकि बारिश हो रही है friends. और इसके अलावा अगर अभी कुछ टाइम बाद जब ठंड आने लग जाएगी तो इसे रूट्स को धूप की ज़रूरत काफ़ी पड़ेगी। इसमें पानी की कमी बिल्कुल होनी चाहिए friends. आप मिट्टी को हमेशा गीली न रखें। जब आप देखें कि इसकी मिट्टी पूरी तरीके से सूख गई है, दो इंच आप इस तरीके से चेक करें कि दो इंच तक अगर इसकी मिट्टी सूख गई है तो ही आप इसको पानी डालें, वो भी कम क्वांटिटी में डालें friends. और दूसरी बात की friends इसकी पिंचिंग टाइम टू टाइम करते रहें। तो आप पिंचिंग किस तरीके से करेंगे friends कि जैसे ये आपको एक ब्रांच में आपको दिखाती हूँ कि इस ब्रांच में आप देख सकते हैं कि कितनी लंबी हो गई है। तो अब इस टाइम पे friends आप जो पिंचिंग करेंगे तो एक यहाँ से, एक यहाँ से और एक यहाँ से बहुत सारी इसमें ब्रांचेस तीन या चार जगह से निकल आएगी। तो इस तरीके से आपको पिंचिंग करनी है friends कि यहाँ से इसकी कटिंग कर दीजिए आप इस तरीके से, और ये इतनी बड़ी आपको ब्रांच निकालनी है friends. और इसके बाद में फिर जितनी भी ये आपको लीव दिख रही है यहाँ से नई नई शूट्स, ये जो आप देख पा रहे हैं यहाँ से नई नई शूट्स निकलेंगी और उतनी ज़्यादा ये फ्लावरिंग प्रोड्यूस करेगा। तो friends आप guldawde की कटिंग को इस तरीके से केयर करेंगे तो आपके पास में चलेगी। और friends जो मेरी guldawde को फंगस लग गई है, मैं इसे दो या तीन दिन इसे धूप में रखूंगी। इसे अभी मैं फंगिसाइड वाला पाउडर दूंगी, पानी नहीं दूंगी friends, पाउडर दूंगी क्योंकि पानी ऑलरेडी इसमें बहुत है, इसमें गीला हो गया है तो काफ़ी ज़्यादा है। तो मैं इसमें पाउडर डाल के इसकी मिट्टी को थोड़ी सी गुड़ाई कर दूंगी, इसके ऊपर भी थोड़ा सा पाउडर छिड़क दूंगी तो ये थोड़ी ठीक हो जाएगी और इसे मैं ऐसी जगह रखूँगी जहाँ शेड हो और इसको कल सुबह या फिर जब भी धूप निकलेगी, इसे डायरेक्ट धूप मिलेगी तो ये ठीक हो जाएगी। इसके अलावा फ्रेंड जो पीली हो गई हैं पत्तियाँ, वो काफ़ी ओवर वाटरिंग की वजह से हो गई हैं और एक कटिंग मेरी यहाँ से गल गई है। तो इस तरीके से बारिश में मेरी थोड़ा बहुत नुकसान भी हुआ है फ्रेंड्स, लेकिन जो कटिंग मेरी बची है उनकी मैं केयर कर लूँगी। और फ्रेंड्स, पत्ती हटाने का हमें दो बेनिफिट मिलता है कि जो पत्ती है वो इसकी मिट्टी से टच नहीं होती है, उसमें फंगस नहीं लगती है। दूसरा फ्रेंड्स कि वो जो एक्स्ट्रा इसकी एनर्जी रहती है वो नहीं लेती है। तीसरा फ्रेंड्स कि इसके जो पत्तियों के पीछे जो काले इंसेक्ट आके बैठ जाते हैं वो नीचे की तरफ ही बैठते हैं। तो friends अगर आप पत्तियों को इस तरीके से हटाते रहेंगे तो इसमें इंसेक्ट का भी डर कम रहेगा। और friends जब आप इन पत्तियों को हटाते हैं तो आपको याद रखना है friends कि नीचे से तीन या चार इंच के करीब तक आप पत्तियों की जो आ, ये देखिए friends, ये यहाँ से आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ से बिल्कुल यहाँ चार इंच तक आपको पत्तियाँ हटा देनी है ताकि पौधे की मिट्टी को अच्छे से धूप लगे, उसमें हवा का सर्कुलेशन बना रहे और friends उसमें इंसेक्ट नहीं लगे और पत्तियाँ मिट्टी को टच ना करें। और friends pinching तो आप टाइम टू टाइम करते रहिए, इससे आपका पौधा है जो बहुत ही ज़्यादा बुशी बनेगा और आपको काफ़ी ज़्यादा नंबर में आपको इसकी फ्लावरिंग देखने को मिलेगी। तो friends मुझे काफ़ी टाइम हो गया है मैंने इसकी पिंचिंग नहीं की है। तो कुछ कुछ कटिंग्स में friends जो मेरी कलियां भी आने लगी है तो मैं आपको दिखाऊं कि आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर थोड़ी थोड़ी सी कलियां भी बनने लगी है। तो अभी friends मुझे इसमें फ्लावरिंग नहीं चाहिए, इसलिए मैं इसकी पिंचिंग कर रही हूँ। अगर आपने भी अभी लगा दी है friends तो आप भी पिंचिंग करते रहिए टाइम टू टाइम और उसमें खाद वगैरह देते रहिए। और जिस तरीके से मैंने आपको बताया है तो आप उस तरीके से केयर करते रहिए friends, तो आपकी guldawde की कटिंग भी काफ़ी अच्छी ग्रो करेगी। और एक बात और मैं आपसे शेयर करना चाह रही थी friends कि मैंने इन्हें काफ़ी छोटे से पॉट में लगाया है, तो अब मैं इनकी मिट्टी तैयार करूंगी जिसमें काफ़ी ज़्यादा खाद और न्यूट्रिशंस वाली एक तैयार करूंगी और जिसमें वेल ड्रेन सॉइल होगी वो, और उसमें मैं इसे शिफ्ट कर दूंगी ताकि ये काफ़ी अच्छी ग्रोथ कर पाए। तो friends मैंने कटिंग को सेपरेट करने के लिए काफ़ी छोटे छोटे से पॉट दे दिए थे और अब मुझे लग रहा है कि ये इसमें काफ़ी जल्दी ये फ्लावर दे देंगे या फिर काफ़ी जल्दी ये ग्रो नहीं कर पाएगा। तो मुझे इसकी काफ़ी कटिंग्स को तेज़ी से ग्रो करना है। तो friends मुझे इसको बड़ा एक बूशी पॉट या फ्लावर इसको बूशी plant में बनाना है। तो friends मुझे इसे बड़ा पॉट देना पड़ेगा क्योंकि ये बहुत ही छोटा सा तीन इंच का पॉट है और मैंने इसमें लगा दी थी कटिंग, तो ये कटिंग एक ही है friends, देख रहे होंगे आप।
और ये काफ़ी घनी हो गई है। तो मैं इसे अब एक बड़ा पॉट दूँगी और इसकी मिट्टी के साथ मैं आपके साथ में उसका वीडियो शेयर करूँगी। तो friends, आपको आज की मेरी वीडियो कैसी लगी? अगर आपने भी कटिंग लगा रखी है guldawde की तो आप मेरे दिए हुए कुछ टिप्स को ध्यान रखिएगा friends, तो आपकी भी कटिंग्स काफ़ी अच्छी ग्रो करेगी और फंगस नहीं लगेगी, उसमें कोई बीमारी नहीं लगेगी। टाइम टू टाइम पिंचिंग करते रहिए friends, तो काफ़ी अच्छे फ्लावर आएंगे इसमें। तो मिलते हैं friends फिर किसी नई वीडियो में किसी नई plant की जानकारी के साथ में। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और guldawde से रिलेटेड कोई भी सवाल हो आपके तो friends मुझसे पूछिएगा ज़रूर, मैं आपके सारे क्वेश्चंस का आंसर दूंगी, आपके सारे सवालों का जवाब दूंगी। तो फिर मिलते हैं किसी नए plant की जानकारी के साथ में, तब तक के लिए take care and bye bye.